राधे। दो लक्षण महापुरुषों के प्रमुख होते हैं। एक तो माया न हो और एक भगवान हो उसके अंदर। ये गधे की अकल से समझिए। माया न हो, क्या मतलब? काम, क्रोध, लोभ, मोह, ये सब जो माया के गुण हैं, ये सब न हो, निकल गए हो। और दूसरा लक्षण है कि भगवान के सब गुण आ गए हो, भगवत प्रेम। तो महापुरुष को चूँकि वो उधर की कामना से वो आनंद मिल गया, इसलिए इधर की कामना उसकी चली गई। तो एक तो महापुरुष का लक्षण ये कि इधर की सब कामनाएँ समाप्त हो गई हो, और दूसरा लक्षण ये कि उधर का प्रेम जो मैंने बताए थे अष्ट सात्विक भाव, सर्वत्र श्री कृष्ण को देखे। सर्वं खलविदम ब्रह्म, वासुदेव सर्वमिति। उमाज राम चरण रत, विगत काम मद क्रोध, निज प्रभु मय देख ही जगत। जगत देखते ही नहीं। सर्वत्र श्री कृष्ण। एक अवस्था होती है भक्त की ऐसी, और एक अवस्था होती है कि नहीं नहीं, सब देख तो रहे ये पुरुष बैठे हैं, ये स्त्रियाँ बैठी हैं, ये गाय बैठी हैं, ये भैंस बैठी हैं, लेकिन सबके अंदर मेरे श्याम सुंदर बैठे हैं। ये नंबर दो क्लास में आता है महापुरुष। और नंबर तीन, सब श्री कृष्ण के दास हैं। ये तो गाली दे रहा है। अरे तो गोपियाँ भी तो गाली देती थी। ये है महापुरुष। ऐसी भावना रखे सर्वत्र।
एक सेकंड को भी त्रैलोक्य की संपत्ति भगवान दे रहे हो कि ले ले, मेरा पिंड छोड़। नहीं, मुझे नहीं चाहिए तुम्हारी त्रैलोक की संपत्ति। जैसे अर्जुन ने कहा था, महाराज हम आपको निहत्था लेंगे। और दुर्योधन ने कहा था, हम आपकी अठारह अक्षौहिणी सशस्त्र सेना लेंगे। अठारह अक्षौहिणी सेना होती है सैतालीस लाख आदमियों की। उसमें रथ भी होते हैं, हाथी भी होते हैं, घोड़े भी होते हैं, पैदल भी। सैतालीस लाख फौज हथियार बंद और एक तरफ़ श्री कृष्ण अकेले। तो कुछ भी मिले, एक क्षण को मन न हटे। न चलती भगवत पदार बिंदा लव निमिषार्ध। और बताऊँ, <laughs> भगवान ने अर्जुन से कहा कि अर्जुन सर्वेशु कालेषु मामनुस्मर युद्ध च, आठ सात गीता। निरंतर तेरा मन मुझमें रहे, सर्वेशु कालेषु। क्यों? इसलिए कि अंत काले च मामेव स्मरन मुक्त्वा कलेवरम जह प्रयाति समद्भावम याति नास्त्यत्र संशय। आठ पाँच। अंत काल में जिसका मन मुझमें रहेगा, मन। वाणी नहीं। उसके ऊपर, मरते समय उसके ऊपर गीता की किताब रख दिया, गंगा जल छोड़ दिया, ये बकवास काम, ये नहीं देगा काम। मन चिंतन करे भगवान का, मरते समय। वो आएगा मेरे पास। नंबर दो, यम जम वापि स्मरण भावम भावम त्यजत्यन्ते कलेवरम तंतमे वैति कौन्तेय सदा तद्भाव भाविता। मेरा स्मरण या संसार का दो ही तो करेगा। तो जिसका स्मरण करेगा मरने के बाद वहीं जाएगा। अरे जड़ भरत सरी के परमहंस को हिरन बनना पड़ा। हिरन में चला गया मन मरते समय।
ओमित्येकाक्षरम ब्रह्म व्याहरन मामनुस्मरन मामनुस्मरन। खाली मेरे नाम लेने से काम नहीं चलेगा। मेरा स्मरण नंबर एक कंपलसरी है। जब प्रयाति त्यजन देहम सजाति परमाम गतिम। बार बार गीता में कह रहे हैं आठ तेरह कि निरंतर स्मरण करना होगा, यही बात हरि कह रहे हैं। ग्यारह, दो, तिरपन। और गृहीत्वापीन्द्रियर्थान न द्वेष्टि न हृष्यति। विष्णोर्मायामिदम पश्यन सबई भागवतोत्तम। संसार के सब विषयों का भोग करो। जो जो तुमको प्रारब्ध के अनुसार मिल रहा है। लेकिन जब संसार के सुख भोग मिले तो आनंद का अनुभव न करो उसमें। रसगुल्ला मिला है आज खाने का, खा लो, ज़रूरी है पेट के लिए, शरीर के लिए। आज सूखी रोटी मिली है, खा लो आ, शरीर को तो देना ही है सामान। न द्वेष कहीं हो किसी से, किसी वस्तु से, किसी मनुष्यादि से या वस्तु से, न द्वेष हो और न हर्ष हो, और विषय का सेवन करो। यथा युक्त विषय भुंज अनासक्त हैया, महाप्रभु जी ने भी कहा, आसक्ति रहित बड़े बड़े नाइन्टी परसेंट महापुरुष गृहस्थ में हुए हमारे यहाँ। ध्रुव प्रहलाद अम्बरीश तमाम राजा हुए, लेकिन जैसे कमल के पत्ते पर जल रहता है लुढ़कता हुआ, ऐसे रहे। कुछ मिला ठीक है, छिन गया ठीक है, बेटा पैदा हुआ ठीक है, मर गया ठीक है, सब ठीक है। हाय हाय, ये जो हम लोग करते हैं जरा सी बात के पीछे, <laughs> ये ना होने पावे।
वो महापुरुष है, भागवतों में श्रेष्ठ भागवत है। अरे जब भगवान नाम लेने वाले उनके शरण में भगवान की जाने वाले निश्चिंत रहते हैं, उनको भला क्या चिंता हो सकती है? और भगवान को तो वो अपनी प्रणय रूपी रस्सी से बांधे रहते हैं। भगवान उनसे दूर हो ही नहीं सकते। उसी को महापुरुष कहते हैं, ये हरि ने बताया। लेकिन घड़ी कहती है, चुप हो जाओ, कल बताना। बोलिए, लाडली लाल की।